अगर गायें मर जाएंगी साहब मत मारो। वैसे हम मुसलमानों को दोष दे देते हैं, मुसलमानों का दोष कहाँ है, ये तो हम खुद ही मारने लग रहे हैं। अपने हिंदू को कुछ बचाने के लिए कर रहे हैं, लेकिन कुछ अपने को देखें तो थाली लेके दिखाऊंगा मैं आपको, थाली लेके आएंगे और रोटी नहीं, रोटी के अंदर जहर।
नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त विनोद शर्मा और बड़ी मार्मिक होने वाली है ये वीडियो और टाइटल में थंबनेल में आप देख के भी आ गए हैं, सच में कल हत्या होने वाली है हिंदुस्तान की लाखों गाय की। और हित-, हत्या जो करने वाले हैं, इन भाई साहब का कहना है, मिलवाऊंगा मैं इनसे, कोई और नहीं करेगा, हिंदू करने वाले हैं। कल ये गाय जो आज यहाँ खड़ी है ना, ये गाय आज खड़ी है, कल शायद यहाँ ना हो, इसकी भी हत्या हो सकती है। भाई साहब किस चिंता में खड़े?
यही चिंता कर रहा हूँ जी मैं, पिछले कई सालों से हम यही चिंता हमारे को सताई जाती है। जब ये अमावस आती है, इसको हम कत्ल की रात बोलते हैं। ये जो गाय आज जिंदा खड़ी है हमारे सामने, ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास परसों हो। बस वही चिंता में है, कैसे अब कैसे करें, कैसे इनको बचाया जाए। थक लिए हम लोगों को जागरूक कर करके कर करके। देखिए अनुसी विचारों के कारण अपने ना कोई उनको मतलब है, लेकिन सिर्फ अपनी एक गाय के बारे में कुछ भी नहीं सोचते, सिर्फ एक दे रोटी दे पूरी दे रोटी दे पूरी, उसमें गाय मरो जियो इनको कोई मतलब नहीं। इनको अपनी सिर्फ दकियानुसी विचारों को अपना अ, अमली जाना जामा पहनाने पहनाना होता है। ना कोई इनको यूँ पता भी कैसे श्राद्ध निकाला जाते हैं, ना इनको यूँ पता भी कैसे हिंदू धर्म की इन गायों को बचाया जाता है। स-, गाय हमेशा श्रद्धा की भूखी है, ना कि श्राद्ध की। और अब देखना, अब मैं आपको गारंटी लेता हूँ, देखिए कितनी सुंदर गाय है ये, कितनी सुंदर गाय है। और अभी आप परसों मैं गारंटी लेता हूँ आपको, मैं है ना इनको तड़पते हुए दिख-, दिखाऊंगा, और हमारे हिंदुओं द्वारा ये तड़पती हुई मिलेंगी आपको परसों। और सोचता हूँ अब इसको कैसे बचाया जाए। दिन में तो अब तो हिंदू ही मार रहे हैं, देखो अब ये अपने हिंदू को कुछ बचाने के लिए कर रहे हैं, लेकिन कुछ अपने को देखें तो थाली लेके दिखाऊंगा मैं आपको, थाली लेके आएंगे और रोटी नहीं, रोटी के अंदर जहर, रोटी नहीं, रोटी के अंदर जहर लेके आएंगे वो परसों। कल, कल सॉरी कल अमावस है, तो कल जितनी भी रोटियां लेके आएंगे तो रोड पे खड़ी हुई जो भी गाय को रोड, गोवंश को रोटी देगा कल, मेरी नज़र में वो गो हत्यारा है।
जी देखिए यहाँ पर है और गो रक्षक हैं, अपने आप को गोरक्षक कहें ना कहें, लेकिन पूरा शहर कहता है Sanjay Parmar जैसा गोरक्षक भिवानी में कोई नहीं है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि कल की चिंता इनके माथे पर सिकन बन के दिखना स्टार्ट हो चुकी है, क्योंकि जो जो कल के लिए ये समय की घड़ी की सुई है जो बढ़ती जा रही है, ये सोच रहे हैं कैसे मैनेज करें। इन्होंने बड़ी व्यवस्था की है, भिवानी की कुछ गौशालाएं हैं, उन्होंने व्यवस्था की है कि जो भी ऐसे गऊ इनको मिलेगी उसको कैसे बचाएंगे और कैसे ये लोग ढूंढेंगे कहाँ गायें तड़प रही होगी और कैसे मैनेज करेंगे। मैं इनसे बात करूंगा। और सबसे बड़ी बात कर दूं तो हिंदू लोग कहते हैं कि मुस्लिम मारते हैं गायों को, लेकिन कल के दिन तो आप कह रहे हैं कि हिंदू ही मारेंगे गाय।
बिल्कुल जी, सौ प्रतिशत। पिछले द-, दस बारह सालों से मेरे पास रिकॉर्ड है, सिर्फ अमावस को, kanagat की अमावस को हर रिकॉर्ड है, बीस से बीस प्लस में मर रही हैं गायें, कम से कम भी सौ से सवा सौ के लगभग बीमार मिलेंगी और बीस से पच्चीस गायों को हम बचा नहीं पाएंगे, किसी भी हालत में नहीं बचा पाएंगे।
और वैसे अगर आप प्रयास ना करें तो सैकड़ों में हो सकती है मरने वाली संख्या।
सैकड़ों नहीं जी, दो सौ बहुत बहुत ज़्यादा। ये तो अभी आपको यकीन नहीं होगा, हमारे हमारे गौ रक्षा दल के भिवानी के गौ सेवक हैं, कम से कम भी भिवानी शहर के अंदर पाँच छः पाँच से छः जगह पर इन गायों को रोकते हैं और वहाँ पे अपने आदमियों को बैठाते हैं कि भाई इनको किसी को रोटी न, कल कल के दिन कल के दिन रोटी ना देने दें। हमारे लड़के जिस तरह कोई प्लाट, हमारे लड़के जिस तरह कोई प्लाट है उस प्लाट में रोक दी तो उसमें वहाँ पे दो जने बैठेंगे, दो जने बैठ के और उसको है ना कहेंगे भाई एक रोटी अंदर दिया, बाकी की इसमें डाल दे ड्राम में, वैसे इकट्ठा करते हैं हम। और अभी इन गायों को भी हम कोशिश कर रहे हैं, या अभी इसीलिए प्लाट देखने आए थे यहाँ कोई, भाई प्लाट मिल जाए तो इन गायों को हम वहाँ प्लाट में रोक देंगे और एक एक रोटी हम इसको दिलाएंगे और बाकी को हम ड्राम में रखेंगे और अगले दिन वो उसको रांध के, जिसको बोलते हैं पका के, हम इसको देना कोशिश करेंगे। लेकिन फिर भी लोग पता नहीं आ, कैसे क्या बस कितनी कोशिश कर लो चाहे, लेकिन मानते नहीं है जी।
अच्छा, एक बात बताएं, ये मरती कैसे हैं गायें जो हैं, ये कैसे मरती हैं? कैसे आप जो बता रहे थे जहर परोसेंगे लोग थाली में अच्छा सजावट का, तो कैसे क्या है वो, कैसे मरती?
मैं बताता हूँ आपको, कोई भी गाय, कोई भी गोवंश कच्चा या पक्का अनाज दो किलो तक पचा सकती है, दो किलो। अब मान लो आपको भूख हो चार चार रोटी की, चार पूरियों की, और अगर हम आपको आठ पूरियाँ खिला दे तो क्या होगा? यही सेम प्रोसीजर इनके साथ होता है। इनकी इनका जो पेट की जो पाचन शक्ति होती है वो चारा पचाने के लिए होती है, ना कि पूरी हलवा और ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रोटी देने के लिए।
और तला हुआ तो शायद डाइजेस्ट ही नहीं होता।
तला हुआ तो डाइजेशन ही नहीं होता। तो ये इसमें क्या होता है, पहले ही एक बात सोचो आप, जो भी रोड पर खड़ी गायें हैं वो हमारे ही लोगों द्वारा पहले तो पॉलीथीन खिलाया जाता है, पॉलीथीन खिला खिला के उसको पेट को भर दिया जाता है। इस किसी भी गाय को उठा लो, तीस से चालीस किलो पॉलीथीन मिलेंगी।
पॉलिथीन खिलाते कैसे हैं लोग? पॉलिथीन
पॉलीथीन ऐसे खिलाते हैं जिस तरह हमारे घर के क्या कहते हैं, रोटी पूरी सब्जी जो भी है घर में बचा हुआ खाना वो गांठ मार के डाल देते हैं, जो सबसे बड़ा वो भी एक गौ हत्या का कारण है।
पॉलीथीन में डाल के और उसको गांठ मार के, मतलब खुल भी ना सके गाय से।
सबसे बड़ा हाँ हाँ वो सबसे बड़ा पॉलीथीन, ये सबसे बड़ा गौ हत्या का कारण भी होता है ये। और
वो पॉलीथीन उसके पेट में ऑलरेडी होते हैं और उसके बाद आ, मतलब वो एक्स्ट्रा भोजन जाएगा तो फिर ओवर फीडिंग ओवर ईटिंग का।
और ईटिंग। फिर उसके बाद ये क्या करते हैं, जो कल अमावस आएगी ये थाली ले लेके घूमेंगे, थाली लेके घूमेंगे। अब गाय तो गाय मोहल्ले के अंदर गाय मिलेंगी दो या तीन, और उसके बाद उसके अंदर मोहल्ले के अंदर होंगे घर होंगे डेढ़ सौ, तो वो डेढ़ सौ घर जब अगर हर घर से और हर घर से कल सोलह जगह पर रोटियाँ पूरियाँ निकलेंगी, तो हर घर से अगर डेढ़ सौ घर हैं, सोलह के गुणा कर लो कितनी हो जाएंगी, तो गायें मिलेंगी तीन चार, तो वो क्या करेंगे बेचारी तीन घंटे बाद उसको है ना जब वो अफारा बनेगा, अफारा बन के उसके दिमाग में न, न, दिमाग के अंदर उसके अंदर जहर फैलेगा और वो नसों के अंदर जाके फूड पॉइजनिंग का शिकार होके धीरे धीरे तड़प तड़प के मरेंगी। हम सारी रात कल ढूंढते रहेंगे, फिर अगले दिन ढूंढेंगे और वो गायें जो कल रात के बाद ग्यारह बजे के बाद जो मिलेंगी वो नहीं बच पाएंगी किसी भी हालत।
अच्छा, एक बार तो आपका कॉन्टैक्ट नंबर बता दें, किसी को भी अगर लावारिस इस रूप में अगर तड़पती हुई या थोड़ा सा यूं लगे कि अब ये गाय खतरे में है तो आपके पास कॉल कर ले।
मेरा कॉन्टैक्ट नंबर लिखिए तिरानवे पूरा पंद्रह सौ बीस बीस, आसान नंबर है तिरानवे पंद्रह जीरो जीरो बीस बीस।
कितने गोरक्षक घूमेंगे कल गायों को तलाशने के लिए आपकी टीम?
हमारे लड़के हज़ार हज़ारों लड़के कल कल तो हमारे लड़के दो दिन तो अब सोएंगे नहीं, आज भी नहीं सोएंगे, कल भी नहीं सोएंगे और परसों भी नहीं सोएंगे। हमारे लड़के सोते नहीं है परसों, तीन दिन तो हमारे लड़कों को ज़बरदस्त ये मेहनत करनी पड़ती है। और हम आम जनता से अपील करते हैं कि कल कल के दिन हमारी मेहरबानी कर लो, रोड पे खड़ी गाय को ना दें, किसी भी रोड पे खड़ी गाय अगर गायें मर जाएंगी साहब, मत मारो। वैसे हम मुसलमानों को दोष दे देते हैं, मुसलमानों का दोष कहाँ है, ये तो हम खुद ही मारने लग रहे हैं और हम लोगों को दिखा भी देते हैं। अब हम आपको दिखाएं, हमारे पास आप रिकॉर्ड देख लो, आप अपना ऑनलाइन चेक कर लो, अमावस्या अगले दिन कितनी गायें मरती हैं। असल में
बड़े बड़े अखबारों की सुर्खियां बनती हैं कि रोड पर इतनी गायें मरी हुई मिली, लेकिन उनको मारने वाले हत्यारों के नाम ही नहीं होते, क्योंकि वो लोग छुपे हुए होते हैं आपके आसपास या आप खुद भी हो सकते हैं।
मेरी प्रार्थना है कि रोड पे खड़ी हुई गाय को अगर आपने कल किसी भी व्यक्ति ने रोड पे खड़ी गाय को, गौवंश को अगर आपने गोग्रास दे दिया तो आप गो हत्यारे बन सकते हैं। अगर आपको बचना है इस पाप से, मैं तरीका बताता हूँ, आप इस सामने गोग्रास को लीजिए। सबसे पहले तो गाय घर पे पालिए। अगर आप घर पे गाय नहीं पाल सकते, कम से मारे नहीं, उस गोग्रास को लेकर गौशाला में जाएं। गौशाला में क्या होता है, गायें होती ज़्यादा तो वो गोग्रास उनके हिस्से में बट के आ जाता है। ये मैं बचाव का तरीका बता रहा हूँ। तो गौशाला वाले क्या कहते हैं, रोटेशन घुमा देते हैं, डंडा लेके गायों को रोटेशन भी घुमा देते हैं, उसकी वजह से उन गायों को एडजस्ट हो जाता है सबको। और यहाँ पे तो गाय बेचारी ये है, ये इसको यूँ तो पता ही नहीं तेरे को कितना है, ये तो खा जाएगी, अनबोल है, बेसमझ बे, बेजुबान प्राणी है। तो ये कृपया करके रोड पे खड़ी गाय को कल अमावस, साल में सिर्फ एक दिन अमावस वाले दिन मेहरबानी कर लें, गौशाला में जाएं, वहाँ पे दियाएँ।
तो देखिए यहाँ पर जितनी गायें खड़ी हैं, हो सकता है कल इनमें से कोई ना हो, क्योंकि यहाँ पर जिस प्रकार से गौ सेवक हैं, गोरक्षक हैं, Sanjay Parmar ने बताया, वैसे तो लोग आम दिनों में गौ सेवा करने के लिए और बड़े बड़े पराक्रम और पुण्य कमाने के लिए ऐसी गौशालाएं बनाते हैं। बस अब देखिए कितने अच्छी तरीके से बनाई गई है, लेकिन कल उनमें से ही कुछ लोग नासमझी के कारण इन्हें ऐसा भोजन खिलाएंगे, गरिष्ठ भोजन खिलाएंगे जो इन्हें डाइजेस्ट करने में इनकी अंदर क्षमता ही नहीं होगी, और फिर उसके बाद कहीं ना कहीं वो भी पाप का भागी बनेंगे और कहीं ना कहीं पुण्य कमाने के चक्कर में पाप कमा जाएंगे।
बिल्कुल जी बिल्कुल, इसलिए मेरी तो हम इस लगातार काफ़ी सालों से हम जागरूक करने का लोग प्रयास कर रहे हैं। टीवी में भी ऐड भी देते हैं, हमारे हम सारी वो उसमें अनाउंसमेंट भी चल रही है। और एक मैं आपसे प्रार्थना करना चाहूँगा, अगर आपको कहीं भी ऐसा कोई मिलता है, आपको इसके लक्षण बता देता हूँ। अमावस से तीन घंटे बाद आप अपने आसपास में गायों को चेक करना, अगर उसके लक्षण ये हैं, अगर आँख में से पानी आना शुरू हो जाता है, वो गायें बैठती है, उठती नहीं है, तो उठाने के लिए उसको सबसे पहले बढ़िया तरीका है, आप कोई भी चाबी या नुकीला चीज़ लीजिए और उसके ज़ोर से कमर में चुभोइए। अगर उसके लक्षण है तो उठेगी नहीं, अगर उठती नहीं है तो आप फ़ौरन हमें संपर्क करें या किसी भी नज़दीकी गौ, कोई भी आपके नज़दीक आसपास में कोई गौशाला वाला हो, कोई गौ सेवा करता हो, उसको संपर्क करें। ये भिवानी की स्थिति नहीं है, ये हर पूरे इंडिया में बनता है, पूरा हरियाणा में बनता है। लेकिन क्या होता है, भिवानी के लड़के थोड़ा सा ज़्यादा अवेयरनेस जगा रहे हैं तो लोगों को पता लग जाता है। हम क्या करते हैं, थोड़ा सा झगड़ा रोड़ा राड़ा मचा मचो के ताकि लोगों को और जागरूक करें। हर शहर में क्या होता है, एक गाय एक शहर में एक मोहल्ले में गाय मर गई, वो अपने चुपचाप दबा देता है, दूसरे मोहल्ले में मर गई दो दूसरा दबा देता है। हम सारी गायों को इकट्ठा कर लेते हैं। अब हम भी दिखाएंगे दोबारा, हम फिर से विरोध प्रदर्शन करेंगे, अगले दिन आपको दिखाएगा सोम अमावस्या अगले दिन आपको। तो मेरी प्रार्थना है कि अगर कोई भी ऐसा लक्षण दिखे, आंख में से पानी आए या ऊँघती हुई मिले, उस गाय को फ़ौरन है ना पचास ग्राम मीठा सोडा लें और पचास ग्राम मीठा सोडा किसी भी तरह से उसके मुंह में डाल दें और हमारे को सूचना कर दें या नज़दीकी कोई भी आपका गौ सेवक हो उसको सूचना दें, तो शायद गायें बच सकती है।
जी, तो आप देखिए किस प्रकार से यहाँ पर Sanjay Parmar ने जो आपको सूचित किया है, और जागरूकता ये Sanjay Parmar का खाली हिस्सा नहीं है, जिम्मा नहीं है। आप प्रयास कीजिए अपने स्तर पर, अगर कोई एक्स्ट्रा किसी को और फीडिंग करवा रहा है या आपको दिख रहा है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा खिला रहा है वो, तो आप रोक सकते हैं। आप भी एक सामान्य आम आदमी हैं, उसके साथ साथ जागरूक नागरिक बन सकते हैं। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हो सकता है आपके एक शेयर से ज़्यादा से ज़्यादा नहीं तो कम से कम एक गाय तो बच सकती है। आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। मैं नंबर शुरुआत में लगा दूंगा। भिवानी से अगर कोई लोग देख रहे हैं तो इस नंबर पे कॉल कीजिए, और अगर दाएं बाएं कहीं से कोई आपको घटना दिखाई देती है, दूसरे शहर से आप देख रहे हैं, तो अपने यहाँ के डॉक्टर्स से या फिर आप किसी प्रशासनिक जो वहाँ पे उन्होंने नंबर जारी किया होगा उस नंबर पे आप कॉल कीजिए या गौ सेवक से बात कीजिए। लेकिन बचाइए, प्रयास कीजिए। जो हिंदू हमेशा गौ माता के नारे लगाते हैं और गौ माता के नाम पर बहुत से लोग वोट हासिल कर लेते हैं, उन तक ये आवाज़ पहुंचाइए कि कम से कम दो दिन तो बख्श दीजिए इस गौ माता को। आप इस वीडियो को शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद। राम राम, जय हिंद।